और हम पिछले कई सालों से इस निष्कर्ष पर निकले। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल Creative Kisan में। आज हम इस Video में एक नकदी फसल का विश्लेषण करेंगे। नकदी फसल वह होती है जो कि कम समय में तैयार होकर एक अच्छी आमदनी देती है। आप सही सोच रहे हैं, आज हम इस Video में एक एकड़ पालक की खेती का संपूर्ण विश्लेषण इन पांच पॉइंट्स के आधार पर करेंगे। नंबर वन, पालक की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी और बुआई का सही समय। नंबर टू, लागत। नंबर थ्री, उत्पादन। नंबर फोर, आमदनी। नंबर फाइव, प्रॉफिट कितना हुआ और प्रॉफिट परसेंटेज क्या रहा। साथ ही Video के अंत में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि पालक का सबसे अच्छा मंडी थोक भाव हमें किस महीने मिलता है, इसलिए Video को अंत तक जरूर देखें। Video के अंत में हम हमारे एक किसान भाई की कमेंट का जवाब देंगे। अब हमने किस किसान भाई की कमेंट को पिक किया है यह हमें Video के अंत में पता चलेगा। तो बिना अधिक समय नष्ट किए एक एकड़ पालक की खेती का विश्लेषण शुरू करते आते हैं हमारे पहले पॉइंट, पालक की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सर्वोत्तम है और पालक की बुआई का सही समय क्या है। हम पालक की खेती सभी तरह की मिट्टी में कर सकते हैं। मिट्टी में नाइट्रोजन का स्तर सुधारने के लिए आप देसी गोबर की खाद का उपयोग कर सकते हैं। वैसे तो पालक का उत्पादन सभी तरह की मिट्टी में अच्छा होता है, पर यह देखा गया है कि रेतीली दोमट मिट्टी जिसका पीएच मान 6.5 से 6.1 के बीच रहता है, यहाँ पर पालक का उत्पादन काफी अच्छा होता है। यानी कि हम पालक की खेती सभी तरह की मिट्टी में कर सकते हैं। आप पालक के बीजों की बुआई पूरे साल 12 महीने कर सकते हैं, ऐसा हम कई सालों से करते आए हैं। हम पिछले कुछ सालों से पालक की खेती साल के 12 महीने कर रहे हैं और हमने यह निष्कर्ष निकाला है कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर इन तीन महीनों में पालक का उत्पादन काफी अच्छा होता है। यानी कि आप पालक के बीजों की बुआई पूरे साल तीनों सीजन में कर सकते हैं। अब आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट, लागत पर। एक एकड़ पालक की खेती में कितनी लागत आती है? अगर हम पालक के बीजों की बुआई सामान्य छिड़कन विधि से करते हैं तो बीज की मात्रा लगती है 12 से 15 किलो और पालक के एक किलो के बीज के पैकेट की कीमत डेढ़ सौ रुपये के आसपास रहती है। इस तरह हमारा एक एकड़ में पालक के बीजों की बुआई का खर्च आएगा दो हजार दो सौ पचास रुपये। खेत की तैयारी का खर्च आएगा पच्चीस सौ रुपये। देसी गोबर की खाद का खर्च आएगा पच्चीस सौ। पालक की खेती में रोग व कीट काफी कम लगते हैं। मच्छर व इल्ली के प्रकोप से बचाने के लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, जो कि पूरी तरह से ऑर्गेनिक है। नीम ऑयल का खर्च आएगा पाँच सौ रुपये। पालक की हार्वेस्टिंग और बुआई के लिए अगर आपको लेबर की जरूरत पड़ती है तो इन दोनों काम के लिए लेबर का खर्च आएगा पाँच हजार रुपये। अब यह पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको लेबर की जरूरत है या नहीं। खेत से मंडी तक का ट्रांसपोर्ट चार्ज आएगा चार हजार रुपये। इस तरह एक एकड़ पालक की खेती की हमारी लागत आएगी सोलह हजार सात सौ पचास रुपये। लागत के बाद आते हैं हमारे तीसरे पॉइंट, उत्पादन पर। एक एकड़ पालक की खेती से कितना उत्पादन होता है?
बीज बुआई के 30 से 35 दिन के बाद में हमारी पहली कटाई आती है। पहली कटाई के 15 से 20 दिन के बाद में दूसरी कटाई और दूसरी कटाई के 15 से 20 दिन के बाद में तीसरी कटाई आती है। इस तरह हम पालक की खेती से हम तीन बार कटाई लेते हैं। बहुत से किसान भाई ऐसे हैं जो कि पाँच से छह कटाई लेते हैं, पर हम तीन कटाई लेते हैं। एक एकड़ पालक की खेती से आपको मिनिमम 100 क्विंटल और मैक्सिमम 120 क्विंटल के आसपास उत्पादन मिलता है। हमारा उत्पादन तीन परिस्थितियों के ऊपर डिपेंड करता है। हमारी मिट्टी में कितने पोषक तत्व मौजूद है, दूसरा मौसमी कंडीशन, तीसरा यह एरिया वाइज चेंज होता रहता है। इसलिए हम मिनिमम 100 क्विंटल उत्पादन लेते हैं, यानी कि एक एकड़ पालक की खेती से हमारा उत्पादन हुआ 100 क्विंटल। उत्पादन के बाद आते हैं हमारे चौथे पॉइंट आमदनी पर। एक एकड़ पालक की खेती से कितनी आमदनी होती है? पालक का मंडी थोक भाव साल के दो महीने 20 से 25 रुपए किलो के आसपास रहता है। फिर बाकी बचे महीनों में 5 से 10 रुपए के बीच में रहता है और कभी-कभी तो किसान को 2 या 3 रुपए में भी अपनी फसल को बेचना पड़ता है। इसलिए हम पूरे साल का एवरेज लेते हैं 5 रुपए किलो। हमारा उत्पादन हुआ था 100 कुंटल और एक कुंटल में 100 किलो होता है और हमने एक किलो पालक का मंडी थोक भाव 5 रुपए लिया है। इस तरह हमारी आमदनी हुई पचास हजार रुपए, यानी कि एक एकड़ पालक की खेती से हमारी आमदनी हुई पचास हजार रुपए। साल में सितंबर, अक्टूबर और 15 नवंबर के आसपास आपको पालक का काफी अच्छा भाव मिलेगा। हमें इस साल पालक का 20 रुपए से 25 रुपए किलो मंडी थोक भाव सितंबर और अक्टूबर महीने में मिला है और हम पिछले कई सालों से इस निष्कर्ष पर निकले कि सितंबर अक्टूबर में हमें पालक का काफ़ी अच्छा मंडी भाव मिलता है। इसका कारण यह है कि बहुत से किसान भाइयों की बारिश के कारण पालक की फसल खराब हो जाती है। इसलिए आप जब बारिश में पालक की बुआई करें तो उस खेत का चुनाव करें जिसमें जल भराव ना हो। जल भराव की स्थिति में आपकी फसल भी खराब हो सकती है। 2020 यानी कि पिछले साल हमने आधा एकड़ से सितंबर और अक्टूबर महीने में साठ हजार रुपये कमाए थे, क्योंकि हमें पालक का मंडी भाव तीस रुपये मिला था। इस साल आधा एकड़ से सितंबर और अक्टूबर में हम पैंतीस हजार रुपये कमा चुके हैं और हमें अभी पालक का मंडी भाव 20 से 25 रुपए के बीच में मिल रहा है। अब आते हैं हमारे सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, प्रॉफिट कितना हुआ और प्रॉफिट परसेंटेज क्या रहा। प्रॉफिट निकालने के लिए हम सिंपल कुल आमदनी में से लागत को घटा देंगे तो जो आंकड़ा हमें मिलेगा वह हमारा प्रॉफिट रहेगा। हमारी आमदनी हुई थी पचास हजार रुपये और लागत आई सोलह हजार सात सौ पचास रुपये। इस तरह हमारा प्रॉफिट हुआ तैंतीस हजार दो सौ पचास रुपये और प्रॉफिट परसेंटेज रहा 198%। अगर आप पालक से तीन कटाई लेते हैं तो पालक की खेती की समय साइकिल हुई दो महीने और अगर आप पाँच से छह कटाई लेते हैं तो पालक की खेती की समय साइकिल हुई तीन महीने। इस तरह दो महीने में आपको प्रॉफिट मिलेगा सोलह हजार पाँच सौ रुपये, जो कि काफी अच्छा है। एक एकड़ में अगर आप पालक की खेती करते हैं तो 100 कुंटल पालक को बेचना काफी कठिन कार्य है। इसलिए आप पालक की खेती एक एकड़ में ना करके आधा एकड़ में भी 50% हिस्से में पालक की खेती करें और 50 परसेंट हिस्से में धनिया की खेती करें। इन दोनों फसलों में से किसी भी एक फसल का आपको अच्छा मंडी भाव मिलेगा। आप अपनी ज़मीन में से आधा एकड़ के 50 परसेंट हिस्से में पालक की खेती मिनिमम छः महीने तो करें। इससे आपकी डेली इनकम होती रहेगी और आपका पैसों का रोटेशन बना रहेगा। हम इस खेत में छः महीने तो पालक की खेती हर साल करते ही हैं। आप पालक की खेती से और अच्छी आमदनी लेने के लिए मूली की इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। आप जो यह मेड़ देख रहे हैं, इन पर आप मूली के बीजों की बुआई कर दें। बीज से बीज की दूरी एक फीट इस तरह आपकी मूली से एक एक्स्ट्रा इनकम जनरेट होगी। अब जैसा कि हमने Video के शुरू में बोला था कि हम Video के अंत में हर बार हमारे एक किसान भाई की कमेंट लेंगे और उसे उसके सवालों के जवाब देंगे। तो हमसे रोहित वर्मा ने पूछा है कि उनकी टमाटर की फसल 60 दिन की हो गई है और उसमें फ्लावरिंग कम आ रही है और जो आ रही है वह भी ड्रॉप आ रही है, तो वो इसके लिए क्या करे और उनका प्लांट भी स्वस्थ है। तो रोहित भाई, आप अपने प्लांट पर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 40 ग्राम व कासुकामाइसिन 25 एम एल लेकर 16 लीटर पानी के साथ में अपनी फसल पर स्प्रे कर दे। इस स्प्रे के बाद में 4 से 5 दिन आप बोरोन 20 परसेंट पच्चीस ग्राम व एन पी के जीरो बावन चौंतीस सत्तर से 80 ग्राम 16 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे कर दें। इससे आपकी जो फ्लावरिंग की समस्या आ रही है वह दूर हो जाएगी और बोरान 20 परसेंट के स्प्रे से आपके फ्लावर भी सेट होंगे और नए फ्लावर भी काफ़ी अच्छी तरह से आएंगे। अगर आपको इस Video में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो Video को लाइक और शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आपके कोई से भी सवाल है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हो सकता है कि अगले Video में हम आपकी कमेंट पिक करके उसका जवाब दें। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।